Hello friends, welcome back to my channel. तो आज की जो मेरी रेसिपी है वो हमारे पंजाब की बहुत ही फेमस रेसिपी makki kirotirecipe. जी हाँ, makki di roti ते सरसों दा साग बिल्कुल पंजाब की बहुत ही फेमस रेसिपी है। तो विदाउट टाइम वेस्ट किए चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मक्की का जो आटा है उसे मैंने यहाँ पे 200 ग्राम लिया है, हाफ टी स्पून सॉल्ट लिया है, हाफ कप यहाँ पे मैंने गर्म पानी लिया है। पानी जो होता है इसका डो बनाने के लिए वार्म ही लेते हैं। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा इसमें पानी डाल के इसका हम जो डो बना लेंगे। तो जो इस तरीके से इसको अपनी हाथों की हेल्प से प्रेस कर कर के आप इसका डो बनाएंगे। तो ये जो हमारा पाम का ये वाला एरिया होता है इस पर हमें थोड़ा प्रेशर देना पड़ता है। इससे क्या होता है, आप जितना इस पर प्रेशर देंगे, आप इस तरीके से आटा गूंदेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका डो बनाएंगे, आपकी जो मक्की की रोटियां हैं उतनी ही सॉफ्ट एंड विदाउट क्रैकिंग बनेंगी। तो ये बहुत ही अच्छा सा ट्रिक है कि आप इस तरीके से अपने हाथों की हेल्प से इसको प्रेस कीजिए और अपनी डो को बनाइए। जितना आप इसको प्रेस करेंगे आपका आटा उतना ही सॉफ्ट एंड मुलायम बनेगा। तो ये देखिए हमारा डो बन के तैयार है। तो अब क्या करना है, एक प्लास्टिक का मोटा सा हमें लिफाफा लेना है। आप चाहें तो पॉलीथिन ले सकते हैं जो मोटी हो, थोड़ा थिक हो। तो इस तरीके से आप रोल लीजिए, अपने हाथों को गीला कीजिए और इस तरीके से अपने फिंगर्स की हेल्प से थोड़ा सा प्रेशर दे देकर, पाम की हेल्प से, फिंगर्स की हेल्प से इसको आप जितना चाहें उतनी बड़ी अपनी makki kirotirecipe बना सकते हैं। डिपेंड्स ऑन द रोल्स, आप कितना बड़ा रोल लेते हैं इसे बनाने के लिए। तो अब क्या करना है, इसे रोटी को उठाने का भी एक ट्रिक होता है। अपने हाथों को थोड़ा सा गीला कीजिए पानी में, मतलब आप डिप कीजिए, उसके बाद इसकी हेल्प से आप अपनी रोटी को बड़े ही आसानी से बना निकाल सकते हैं। देखिए विदाउट क्रैकिंग आपकी ये रोटी तवे पे डल चुकी है और देखिए बिल्कुल भी फटी नहीं है। जिस तरीके से कुछ हो जाए तो इसे फ्लिप कीजिए, इसके ऊपर थोड़ा सा घी डालिए। makki kirotirecipe जो होती है वह स्लो गैस पर ही बनाई जाती है, स्लो या मीडियम गैस पर ही इसे बनाते हैं। नॉर्मल रोटी के कंपैरिजन में ये थोड़ी सी मोटी बनती है। इस तरीके से फ्लिप करने के बाद इसके ऊपर दोबारा से घी अप्लाई करेंगे और इसको हम दो मिनट के लिए इसको अच्छे से कुक होने के लिए रख देंगे। तो जब ये हमारी रोटी पक जाए तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो हमारी रोटी makki kirotirecipe बनके तैयार है। आप बटर मक्खन के साथ इसे इंजॉय कीजिए। डेफिनेटली साग के बिना तो बिल्कुल इनकम्प्लीट है। तो साग की रेसिपी मेरी दूसरी वीडियो में, तो please do watch it if you haven't watch it. If you do like my video please do like, comment and don't forget to subscribe my channel. Guys bye, take care.